नमस्ते दोस्तों स्मार्टर रातुल में आपका सवगत हैं दोस्तों आज के वीडियो में हम सिखने वाले हैं कि बैंक निप्टी क्या है बैंक निप्टी की लॉट साइज क्या होती हैं अगर हमें बैंक निप्टी के फ्यूचर और आप्शन में ट्रेडिंग करना हो तो कैसे करना है मार्जिन कितना लगता है यह सब हम इस वीडियो में एकटम छोटे समय में क्योवर करने वाले हैं यदि आप मेरे चानल को नए हो तो प्लिस चानल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेर और कमेंच भी कीजिए और दोस्तों आपने अभी तक डिमेट आपकोंड ओपन किया नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्चिन में धन का डिमेट एंट्रेडिंग आकॉंट का लिंक दिया है वहाँ पर आपको अपना कीवाइस से अपलोड करके डिमेट एंट्रेडिंग आकांट ओपन कर सकते हैं इसके लिए आपको कोई भी शुल्क नहीं जुरू रुपीज आपको चार्ज लगेगा कोई भी एन्युल मेंटेनेस चार्ज आपको नहीं रहेगा आप अगर डिलिवरी में स्टॉक बाइक करके रखते हो तो भी आपको जुरू रुपीज ब्रोक्रेज लगेगा उसके साथ आपको अगर SIP और मुचल फंड में इन्वेस करना है तो भी आपको ब्रोक्रेज जुरू रुपीज लगेगा तो दोस्तों जाहिए हैं बैननिफ्टी एक सेक्टर ऑफ इंडेक्स है जिसमें बैंक के शर्ण हैं टॉप बैंक के शर्ण हैं इनको मिला कर यह जो बैंक को मिलाकर एक इंडेक्स बनाया जाता है और इस बैंक निप्टी में सबसे ज्यादा जो वेटेज होती है वह यह दोनों बैंक की होती है एजडेपसी बैंक अब जो जो ट्रेड करते हैं तो उसमेँ सबसे ज्यादा ऑपुलर देडिंग के लिए माना जाता है तो वह है बैंक निप्टी हर किसी की पसंद होती है कि मैं बैंक निप्टी में ट्रेड करना सीखो क्योंकि बैंक निप्टी में हमें अच्छा अकासा प्रॉफिट और लॉस दोनों ही हमें देखने को मिलते हैं लेकिन प्रॉफिट हुआ तो भी जदा मात्रा में हमें प्रॉफिट मिलता है तो बैंक निप्टी जो इंडेक्स है हमें दो टाइप के ट्रेड में हमें हेल्प करता है एक तो है फ्यूचर फ्यूचर ट्रेड और दूसरा एता है ऑप्शन तो हम दोनों में ही ट्रेड कैसे करने वाले यह हम अभी सिखने वाले हों लेकिन बैंक निप्टी का जो लॉट साइज होता है वो होता है 40 कॉंटिटी का कॉंटिटी का लॉट साइज होता है मतलब जो भी आप फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेड करोंगे तो इसका वैल्लु आप है क्याल्कुलेट करना होता है तो अभी हम देखते हैं कि हमें ट्रेड कैसे करना है तो अब हम चलते हैं ट्रेडिंग प्लाटफॉर्म पर दोस्त अगर आपको फ्यूचर अभी जो मैंका फ्यूचर अगर्फोज बाइ変 करने है तो आहिक्या करना पर क्रिफ करने पर देख यहां पर हमें क्लिक करने के बाद जो आप यहाँ पर देख सकते हैं इतना मार्चिन हमें अगर फ्यूचर में आपको करना है अगर आपने आप देखो 3300 मतलब 3400 पर आपने एक लॉट बाइ किया यहाँ पर मैं देखता हूं इंटू 25 लगबग आपको 2500 रुपए यहाँ पर प्रॉफिल होता है और लॉस भी अगर आप इसके ही साथ आप क्याल्कुलेट कर सकते हो तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि मार्चिन हमें कितना लगता है अगर आप मार्केट लिमीट इस सब आग जाग करेंगे तो आप देखते कि कि अगर हमें बैंक गिप्टी में ट्रेड करना है तो आप में दुसरा ओप्शन होता है ओप्शन चेन तो ओप्शन चेन में जाते हैं हम पहले अपर दिखते हैं ऑप्शन चेन च्छिन नो तो दिखिया यहाँ पर किर्णिको यह कुण पर दिखाने ने अगर आपको तो आपको यहाँ कर सकते हैं कर चु味 इस यहां पर यहां पर call c है और यहां पर प्य अगर आपका view ड्लीण तो यहां पर plea कर सकते है अगर आपका वीऊ ऊपर उपर है तो यहां पर call फिन कर सकते हैं इस अब इस इर्जम देखू यहाफ पर 182 यह जो प्रीमिम में अगर आपको यह कॉल बाइख करना है तो आपको कितना मार्जिन लगता है एक इसपर क्लिक करते हैं इस पर टिक करते हैं तो देखो 4830 रुपए आपको यह पर मार्जिन होता है अगर आप यह अपने 180 रुपए में बाइख किया और 200 के अपने सेल किया तो आपको लगबग 500 रुपए का प्रॉफिट आपको बिल जाता है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आप कर सकते हो तो दोस्तो अब अब यह सेम प्रूशेश अगर आपको डाउन साइड है तो आपको पूडब बाइख करना है पूडब वाइख के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो क्या करने हैं सिम्पल इस पर कुलिक करने guitary कि आपको है क्लिक करने के बाएख करने के आँएख को मारिन कितना लगता है चानल पर नहीं हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब भीजिए और ऐसे ही चानल पर बने रहे हैं थैंक्स तो वाचिंग माई वीडियो गुडबाई